क्रिकिट में अपना लोहा मनवाने वाले हार्डिक पांडिया को लेकर इन दिरों काफी ज्यादा चर्चाएं हैं पहली चर्चा तो IPL से वहीं अब दूसरी चर्चा उससे भी ज्यादा दरसल ये चर्चा है उनके पत्नी नताशा की वज़ा से क्या हार्डिक पांडिया का पत्नी नताशा से तलाक हो गया है क्या नताशा पत्नी हार्डिक से अलग रह रही है आखिर क्या चल रहा है इन दोनों के बीच आईये जानते हैं विस्तार से नताशा स्टैन्विक अपने स्टार क्रिकेटर हस्बिन हार्दिक पांडियसंग तलाग के खबरों को लेकर खूब चर्चाओं में है अफवा है नताशा और हार्दिक के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा यह स्टार कपल तलाग लेनी जा रहे हैं अपनी शांदाल लव बॉंड के लिए पॉपिलर नताशा और हार्दिक की तलाग के खबरों से मान उनके फैंस हिल गए हों 31 मई 2020 को नताशा और हार्दिक ने बड़े ही धूमधाम से शादी रचाई थी वहीं एक जनवरी 2020 को कपल ने सगाई की थी शादी के एक महीने बाद यानि 30 जुलाई 2020 को कपल के गर एक बेटा अगस्त्य पांडे ने जन मिलिया था जबकि 14 फरवरी 2023 को कपल ने पूरे वेडिंग कॉस्ट्यूम के साथ राजस्थान के उधैपूर में शादी और रिसेप्शन किया वहीं सोशल मीडिया पर कपल के अलग होने की खबरों ने मानों लोगों को हिला कर रख दिया है फैंस्वान रहे कपल साथ में कोई पोस्ट नहीं डाल रहे नताशा ने इंस्टेग्राइम बायो से पांडिया का नाम तक हटा दिया है बीते चार मार्च को नताशा का वर्थडे था, पांडे ने सोशल मीडिया पर पोस्ट लक्त नहीं किया इतना ही नहीं, आइपियल की एक भी मार्च में नताशा मुंबई इंडियल्स को चीर भी करने नहीं पहुँची थी जबकि हार्दिक खुद M.I.E. में पहली बार कैप्टन बेनर थे, इसके बावजूद धी नताशा कहीं नजर नहीं आए लेकिन हार्दिक ने बीते 9 अपरल 2024 को घर से किर्टन का एक वीडियो शेयर किया था, जिसमें उनकी पत्नी ससुराल वाले मौजूद थे हार्दिक ने पत्नी नताशा के साथ पिछला पोस्ट शौदा फरवरी 2024 को वेलेंटाइन डे के दिन किया था, जिसमें उन्होंने अपनी पत्नी को विश्च किया था, ऐसे में यह कहना गलत होगा कि नताशा हार्दिक के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा हो सकता है, हार्दिक अपनी फजीहस से तूड गए हैं, दो दिन पहले नताशा ने देसी लुक में अपना एक वीडियो शेयर किया, कैप्शन में लखा, उसके प्यार से उपर उठी, उसकी महिमा से घिरी हुई, वीती 30 अप्रेल को नताशा अपने बेटे के साथ अकेले ही घूमने गई थी, अ फिर हार्दिक पांडिया एमाई के वज़स होई अपने फजीहतों से परिशान है